प्रियाग एसेट प्रियाग एसेट प्रियाग आरे क्या ये बही बिश्रो यवतारी अरे बल के द्वारे पे आए और फीने कदम प्रथवी नापन को हरे ने तरण बढ़ाए केवड सोच नहां है मन में प्रमातमा क्या यही विश्रो भगवान है जो बलके दरबच्चे पैगाए तीन कदम में तीनों लोगों को इनने ना प्लिया आज बही राम हमसे ना मगा रहे आरे क्या ये पही विश्रो यवत्तान वलके द्वारे पे आए तीन कदम प्रथवी ना पन तो हरे ने तरण बनाए केवट ने सोचा ये वही विश्रो है जो बलके दरबच्चे पैगाए तीन कदम में तीनों लोगों को ना प्लिया लेकिन आरे तीनिक्त तमय ना हरे ने ना प्लिया आरे आज नग है नाए गंगा औरे न दीके नादे व्यर्थम चाय रए खड़े वादंगा पर के वट और वा सोचल लगो सोचल लगो के अकेले ओदे तो चले उजाते संग में लचमड भाई है जोटे संग में सीता मैय आए आज यो होते ये पेले तो नगी जाते पर संग में सीता नारी अरे कैसे यो तरे पार में संग से सधाब यवतारी हुआ यसा जब केवट सोचने लगा परमात्मा क्या यही विश्णू भगवान है जो बलगे दरवज्य पेगए तीन कदम में तीनों लोकों को इन्होंने नाप लिया और यह चाहें तो लांग जाते गंगा जी को लेकिन नहीं अकेले होती तो नगी अकेवट सोच रहा है कहें कुछ नहीं रहा है भगवान स्री राम लच्मड से फिर जसोची के लच्मड हैं साथ में अकेले होते तो नगी जाते हैं फिर एक बात दूसरी जसोची कहें सीता को काओ अरे सीता को गोदी ले लेते लखनला में की भुजा तहे लेते जामे काओ पांची बड़ी बात पी हैं सीता को गोदी ले लेते लच्मड की कलाई पकल लेरो बापा तहें सीता को गोदी ले लेते और लखनलाल की भुजा तहे लेते स्री कंग्रा को पार पर जाते और काओ को हमसे अलाव मागाते हमसे काय को नाम वगाते हैं फिर केवट सोचने लगा धला ऐसे में अपनी पत्नी को हूँ कैसे गोदी में ले लेते और जलसे होके निकलके जाते नदी पार करके तो नीचे बरड़दे भगवार रहते हैं उपर सूरी देव हैं जो साके में बाबा लगते हैं बहला ऐसे में अपनी पत्नी की लोगलाज कौन प्याग देगा केवट जब इस तरीका से मन में बार बार सोच रहा है काफी विचार आ रहे हैं लेकिन जिस नाव के उपर चड़ने के लिए जाने के लिए तयार हैं लेकिन ये नाव क्या थी नाव नाव कावी उद्धार होना था ये नाव जो थी के जटरी बेकों है नाव हो नाव अरे जो छित्र के तो गंधर वकी है आ जाग पर वेकों है नाव हो नाव जो थी के जटर के तो गंधर वकी है के बड़ सोथ रहा है एस नाव कावी उद्धार हो रहा है अरे नाई गंधर चीपों लांगे नाव सी ताकों को दयो था दे जामें बैठेंगे शिरी राम जो शिरी राम जा जित्र के तो गंधर वकी है ये नाव जो थी इसकादी उत्धार हो था ऐसा क्यों हुआ ऐसा हुआ था एक चित्र के तो नाम का गंधर व था ये गाने वजाने के वड़ा उत्तीड था किसी कारण महतमाने से शुराप दे दिया और जब चितर के तु जो था जब वो ब्रक्षु बन गया तो चितर के दोनों हाद हाद जोड़ करके कहने लगा भवबन मेरा उतार कैसे होगा जब आप दिया अभी नहीं त्रेता योग में जब केवट जब तु ब्रक्षु बन गरके खड़ा होगा चित्रकेट से कहा तब वो तुझे कटवाएगा वो ना बनवाएगा जिसके उपर भवगान स्रीराम जब निकल करके जाएगे तब तेरा अथार होगा बताया था ये बरदान जब दिया है कहा चित्रकेट आरे त्रेता युग में केवटु तेरे और प्रक्षकों कटाई है औरे चित्रकेटु वो केवट बाकी नाभा बनवाई है महाराजु चड़ेंगे सीता संग करतार वर्युच्दी तबे उनके जलन लासें होई गोते रोई उत्धार पीरन बही पुरानी बात के वटके समझा में आई गई है मैजा पही पुरानी बात के वटके समझा में आई शाई है एक समझा में आई गई है बात के समझा में आई गई है पीरन बही पुरानी बात के वटके समझा में आई गई है आज कहा त्रेता योग में जब केवट तेरे ब्रच को कटवाएगा तब तेरा उनके हादें से उत्धार होगा अब भगवान राम कहने लगे भईया केवट ए केवट कहा खो गई हो इधर देखो अरे भई हमें गंगा से उस तरफ कर दो हमें पिता की आग्या का पालन करना है हमें जाने दो तो उसी समय पर कहा भगवान स्री राम ने भईया केवट अम मुझे मालूम पड़ गया कि तू बिना पैर धोए नाव पे चड़ने नहीं देगा बिल्कुल नहीं महराज क्योंके हमें डर है ना डर है हमें अगर तुमारे चड़ों की धूल पड़े गई और हमारी नाव है कल से धंदो बंद होई जाए इसलिए महराज हम नाव पे चड़ने नहीं देंगे तो भगवान स्री राम कहने लगे भईया केवट तू तो ऐसी बात करता है अरे पहली बात तो जह है के नारी बने में और अगर नारी बनी हो गई तो जामें आपती का आपती क्यों आए महराज आपती अरे का आपती है तेरे घर में दोई-दोई नारी है जाएंगी जब कहीं महराज दोई-दोई नारी जाके घर में और रोटी रोटी चैन से कभव खान के लाए नाए मिलेगी जगई पागल होई गई रामने कई जगई एक पेर दबावेगी एक सर दबावेगी तो केवट कान लगोना है महाराज जब सर नाए दबाईगी वह जले के गलो दबाईगी किरो का सुद्य तो चुनक वकुल होते हैं तॉसे महाराज हम बताए रहा है तो मुझे हमें कोई नाम का को है जो कैसे सरु सब्यक्राइब हो वाल दिखी करा देखो हो उनकी दोडों और यहां थी एक पत्र इमहें वहारां देख समझे कहे ना राम कहने लगे जतो बात तुमने सही गई जगई महराज और बताएं बताओ बुरो न लगे तो बताओं हम तुमें जगई कहने बताओ तो केवट बोला अरे कहत कहत राम मुए डर लगे भारी और तुमरे उनाथ तीने महातारी केवट कान लगो महराज तुम्हें अगर बुरूर न लगे तो हम तुमते काई राएं बैसे हमाई काई वे कि तो कोई इच्छा नहीं है कहत राम मुए डर लगे भारी और तुमरे उनाथ तीने महातारी और जो दसरतने प्याहर जाओते तो तुमकों बन कोन पठाओते पुत्तर दिया महराज तुमारे ही घर में सौतिया डाहर परो हुए अगर ऐसी बातना होती तो तुमकों बन बने जामें नाए माच झालना होती जाओते तुमकों बने नाए